आइए एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Omega Study चैनल में। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 17 फरवरी 2022 में आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है क्लास टेंथ का। तो मैट्रिक बोर्ड के एग्ज़ाम में ऑब्जेक्टिव बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव अगर आपका सारा का सारा सही होता है तो आप अच्छे नंबर के हकदार होते हैं, ठीक है, आपका अच्छा मार्क्स आता है वहाँ पे। तो देखिए उसी तरह से लेके मैं यहाँ पर आज क्या है ना कि पिछले वीडियो में मैंने सिर्फ 48 क्वेश्चन करवाया था, ठीक है। 48 क्वेश्चन का जवाब आप लोगों ने दिया, बहुत अच्छा लगा हमें। तो यहाँ पर हम देखेंगे कल जो पिछले पिछले वीडियो का जो क्वेश्चन है ये था यूरो टू का संबंध किस चीज़ से है, उसका आंसर आप लोगों ने बहुत कम किया है, ठीक है। तो मैं बता दूं इसका सही आंसर हो जाएगा कि यूरो टू का वायु प्रदूषण से है, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। बट मैं आपको ये बताना चाह रहा था आज कि इस वीडियो में जो है ना पूरे आपको मैं चार सेट करवाने वाला हूँ आज, ठीक है। उससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। तो आप बिना स्किप किए हुए और जिसको जिस स्पीड में आपको अच्छा लगता हो, अगर ज़्यादा स्पीड नहीं लग रहा हो आपको तो ज़्यादा स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं, या स्पीड आपको घटाना हो तो स्पीड घटा के भी देख सकते हैं, ऐसा फीचर रहता है आप लोग जैसा कि जानते हैं, ठीक है। तो आज मैं करवाने वाला हूँ यहाँ पर पूरे चार सेट का प्रश्न, ठीक है। इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा ऑब्जेक्टिव का, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। और एक बात और मैं कहना चाहता हूँ कि जिनको भी ये पीडीएफ चाहिए, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, ठीक है। तो व्हाट्सएप पे आप क्या कर सकते हैं, मुझे संदेश भेज सकते हैं या एसएमएस करके आप ये ले सकते हैं, ठीक है। इसका कोई भी कॉस्ट नहीं है, कोई भी किसी प्रकार का चार्ज नहीं है, ठीक है। मैं पीडीएफ से आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ तो पीडीएफ आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे देखिए, और मैं इसका आप लोग को विश्लेषण भी दूंगा, ठीक है। विश्लेषण करने का ये मतलब है इसका जो भी होगा, जो लगेगा कि इसका बताना चाहिए हमें, ठीक है, उसके बारे में मैं बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, जैसा कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे आप देख रहे हैं कि उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। तो हमेशा याद रखिएगा उत्तल में हमेशा छोटा बनता है, पहली बात कैसा बनता है, छोटा बनता है और आभासी बनता है, चूंकि सीधा बनता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप लोग देखे होंगे वाहन में पीछे की ओर देखने वाला जो शीशा होता है, शीशा देखिए ना, उभरा हुआ होता है थोड़ा सा, वो क्या होता है, उभरा हुआ होता है, ठीक है। तो ये उत्तल लेंस है, ये तो मैं बना रहा हूँ उत्तल लेंस है, ठीक है। लेकिन उत्तल दर्पण की बात करें तो उत्तल दर्पण इस तरह का होता है बाबू, देखो अंदर से क्या होता है, ये अंदर से रंजित होता है, रंगा हुआ होता है, ठीक है। तो इसको उत्तल क्या बोलते हैं, दर्पण बोलते हैं। इसका उपयोग कहाँ होता है, अभी अभी मैं बताया आपको कि वाहनों को पीछे देखने के लिए होता है, ध्यान रखिएगा इस बात का। चले अगले प्रश्न पे, बिल्कुल करेक्ट है। तो इसका हो जाएगा आभासी, क्या होगा आंसर, बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आभासी होगा, वास्तविक नहीं होगा। वास्तविक किसमें होता है, अवतल में होता है, ठीक है। बहुत अच्छे आप लोग कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं।
पूछा है अवतल लेंस में आवर्धन क्या होता है? अवतल लेंस में आवर्धन क्या होता है बाबू? भी बट्टे यू होता है, भी बट्टे यू. आवर्धन बराबर एम बराबर होता है भी बट्टे यू, ठीक है। एम बराबर क्या होता है? भी बट्टे यू होता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा लास्ट नंबर इसका सही। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगला प्रश्न यहाँ पे हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर थ्री कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं? परावर्तन के तो दो नियम होते हैं, लेकिन अपवर्तन के इसके भी दो नियम होते हैं। बिल्कुल करेक्ट यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न पे चले, और अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर फोर नंबर पूछा है निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच जो कोण होता है ना उसे क्या कहते हैं? आप लोग देखे होंगे अपवर्तन में, आप लोग देखें जैसे ये किरण आई, ठीक है, यहाँ पे लंब होता है, ठीक है, तो ये क्या होता है? अभिलंब की ओर झुकती है, यही अभिलंब है, यही जो मैं बना रहा हूँ ये जो एन है ये अभिलंब है, ठीक है, और ये है समतल सतह, ये है समतल सतह, ठीक है, और चूंकि क्या है यहाँ पे अपवर्तन है ना, तो अपवर्तन है तो नीचे की ओर तो जाएगी ही। तो पूछा है अभिलंब और निर्गत किरण, देखिए ये अभिलंब है और ये जो किरण निकल रही है इसको निर्गत किरण बोलते हैं, ठीक है। तो इसके बीच जो कोण बनता है उसको कौन सा कोण कहते हैं, ऐसा आपसे क्वेश्चन पूछा है, तो इसको बोलते हैं निर्गत कोण। परावर्तन कोण नहीं, परावर्तन कोण परावर्तन के नियम में होता है। जैसे कि अभी मैं ये बना रहा हूँ, जैसे ये अभी बनाया मैं, ये जो अभी आप देख रहे हैं मोटा कलर कर रहा हूँ, तो ये क्या है, ये जो है ना ये है अपवर्तन के नियम में, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का। अगले प्रश्न पे चले, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलिए। आइए क्वेश्चन नंबर फोर, फोर तो देख लिया आप लोगों ने, फाइव देखिए यहाँ पर पूछा है निम्न में से कौन ऐसे व्यक्ति हैं जो नेत्रदान नहीं कर सकते हैं। नेत्रदान कौन व्यक्ति, कौन सा व्यक्ति ऐसा है जो नेत्रदान नहीं कर सकता है? मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको कि हर एक व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है, लेकिन एड्स से पीड़ित व्यक्ति नेत्रदान नहीं कर सकते, ठीक है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और आया एड्स यहाँ पे, तो एड्स किस बेटा किस वायरस की कमी से होता है? एच आई वी वायरस की कमी से होता है, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और एच आई वी आप लोग जानते हैं वायरस है एक तरह का, ठीक है ना। क्वेश्चन थोड़ा सा छोटा ले लूँ, ये रहा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर देखिए यहाँ पर पूछा है किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर बनता है पड़ता है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए जब भी प्रतिबिंब बनेगा ना वो रेटिना पर ही बनेगा, ठीक है। रेटिना को हिंदी में दृष्टि पटल बोलते हैं, ठीक है। जो दृष्टि पटल बोल रहे हैं वो भी सही बोल रहे हैं आप, ठीक है। रेटिना पर या दृष्टि पटल एक ही बात है। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलिए। सेवन नंबर यहाँ देखिए पूछा है नीले वर्ण की प्रकाश से हरे वर्ण के प्रकाश वस्तु को प्रदीप्त करने पर वह किस प्रकार की दिखेगी? मैं बता दूं आपको, जब भी कभी कोई एक कलर है या कोई दूसरा कलर है, ठीक है, उसमें देखेंगे ना तो हमेशा काला दिखाई देगा, हमेशा क्या दिखाई देगा? काला। अब बात आता है कि किसमें वो वही रंग का दिखाई देगा, तो सफ़ेद और जो कलर रहेगा उसी रंग में आप देखिएगा ना तो आपको सेम चीज़ वही दिखाई देगा। जैसे लाल प्रकाश में हम देखेंगे अगर गुलाब को तो वो लाल ही दिखाई देगा, और श्वेत प्रकाश में भी देखेंगे लाल गुलाब को तो लाल ही दिखाई देगा। लेकिन लाल गुलाब को अगर हम हरे, नीले या अन्य कोई भी वर्ण में देखेंगे तो हमें काला दिखाई देगा, ठीक है। इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर आठ देखिए पूछा है ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? ऊर्जा, ऊर्जा आप लोग जानते हैं। देखिए यहाँ पर ऊर्जा जो है ना, ये कार्य और ऊर्जा का एक ही मात्रक होता है जिसको जूल बोलते हैं हम लोग। क्या बोलते हैं? जूल। कैलोरी किस, किसका है? उष्मा का है। कैलोरी किसका है? उष्मा और ताप। ध्यान, कैलोरी किसका है? ये भी ऊर्जा का, लेकिन खाने वाला, आप लोग समझ रहे हैं, खाने वाला ऊर्जा या उष्मा, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। तो कैलोरी नहीं होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी होगा जूल। कार्य ऊर्जा का ऐसे ऐसा मात्रक एक ही होता है जिसको जूल बोलते हैं। और अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, अगला प्रश्न नौ नंबर है कि परिपथ में विद्युत धारा की माप किससे की जाती है? तो देखिए आप लोग जानते हैं कि वोल्ट मीटर से तो हम लोग किसकी माप करते हैं, विभवांतर की माप करते हैं ना। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हो जाएगा ए मीटर। ए मीटर से हम लोग किसकी माप करते हैं? विद्युत धारा की माप करते हैं। गैल्वेनोमीटर क्या है? ये अल्प धारा की माप करने के लिए, जब भी आपसे पूछे कि अल्प धारा की माप किससे की जाती है, ठीक है, तो अल्प धारा की माप करते हैं हम लोग किससे? गैल्वेनोमीटर से, ठीक है, ध्यान रखिएगा, अल्प धारा की माप गैल्वेनोमीटर, लेकिन धारा की माप ए मीटर, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट है। और ये रहा अगला प्रश्न दस नंबर हमारे पास, और पूछा यहाँ पर है कि प्रतिरोध दे दिया है, ठीक है, और वोल्ट भी दे दिया, धारा पूछा है, तो आप लोगों ने पढ़ा है ओम का नियम भी बराबर क्या पढ़े हैं? I R, ठीक है, पढ़े हैं नहीं बात, ठीक है। तो भी देखिए, भी कितना दे दिया? 220, तो 220 लिख लीजिए। आई मालूम नहीं है तो आई रहने दीजिए, और आर का मान कितना है? 55, तो 55 से ये कट जाएगा, 55 चौका 220 होता है, ठीक है। तो 4 एम्पियर यहाँ पे ये और 4 एम्पियर ही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा? ए बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आई का मान क्या हो जाएगा यहाँ पे? 4 एम्पियर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। और अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, अगला प्रश्न हमारे पास एक ग्यारह नंबर है कि विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं। ये लीजिए, ऊपर ही बताया है मैं आपको कि वोल्ट मीटर बोलते हैं इसे, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। और ए मीटर से विद्युत धारा की माप, गैल्वेनोमीटर से अल्प धारा की माप, ध्यान रखिएगा। बारह नंबर देखिए यहाँ पर पूछा है जब विद्युत धारा की चुंबकीय क्षेत्र की दिशा लंबवत होता है तो आरोपित बल का मान किसके बराबर होता है, ठीक है। तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अधिकतम होता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। और तेरह नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए,
You have three new WhatsApp messages.
तेरह नंबर प्रश्न यहाँ पे बोला है कि फ्लेमिंग के दाएँ हस्त नियम में अंगूठा किस दिशा को प्रवृत्ति, पीछे मैं बताया हूँ इसका, ठीक है, अंगूठा किसकी दिशा को बताता है, इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया, ठीक है। आपको बताना है किसकी दिशा को।
You have 52 new WhatsApp messages.
अच्छा, वो क्या था? वो था आपका कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में, वाम हस्त नियम में, और ये है फ्लेमिंग के दाएँ हस्त नियम बोला है, दायां हस्त नियम, ठीक है। दायां हस्त नियम में ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, चालक की गति की दिशा को बताएगा, ठीक है। आइए अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, और पूछा है बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो बैटरी से हमेशा डीसी धारा प्राप्त होगी। कौन सी धारा? डीसी धारा प्राप्त होगी, ठीक है। ये जो आप आवाज़ सुन रहे थे अभी वो गाड़ी का है, तो चलिए उसको छोड़िए। पंद्रह नंबर यहाँ देखिए, पूछा है ऊर्जा के सभी रूप में अनंत स्रोत किसे माना जाता है? सबसे बड़ा स्रोत जो है ना सूर्य को माना जाता है, ठीक है। सूर्य नहीं रहेगा तो ऊर्जा कहाँ से आएगा फिर, ठीक है। तो सबसे बड़ा स्रोत क्या है? सूर्य, ठीक है। तो पंद्रह तक में कोई भी प्रश्न में कोई दिक्कत है तो बताइए आप, कोई दिक्कत नहीं, आगे चला जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह पे चलते हैं।
सोलह नंबर प्रश्न हमारे सामने है कि सूर्य के प्रकाश से हमें जिस गर्मी की अनुभूति होती है वो उसमें कौन सी किरण होती है, ठीक है। तो उसमें होती है बाबू अवरक्त किरण, ठीक है, जो अवरक्त किरण हमारे पृथ्वी पर आती है और जिसके कारण हमें गर्मी का अनुभूति होता है। बात करते हैं एक्स किरण, गामा किरण, ये सारे क्या हैं, या पराबैंगनी किरण की बात करें तो पराबैंगनी किरण तो पृथ्वी पर आती नहीं है, वैसे ओजोन परत इससे हमारी रक्षा करती है, ठीक है। ओजोन परत जो है ना पराबैंगनी किरण से हमारी रक्षा करती है। बात करते हैं गामा किरण, ये सारे क्या है, एक्स किरण जो है, एक्स किरण, एक्स किरण आप लोग जानते हैं एक्सरे वगैरह में काम देता है, और गामा किरण किसमें काम देता है, ये काम देता है कैंसर के इलाज में, ठीक है, उस अंग को काटने में, ठीक है। सत्रह नंबर समझिएगा यहाँ पर, सत्रह नंबर प्रश्न आप लोगों से है। अच्छा, इसका आंसर हो गया बी, ये बात तो समझ में आया आपको। सत्रह नंबर समझिए, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जो एक ही दिशा में अग्रसर होती है, देखिए ध्यान दीजिए, एक ही दिशा में होगा, ठीक है, दोनों दिशा में नहीं, दोनों दिशा में भी होता है और एक ही दिशा में होता है, दोनों में अंतर है, बात समझ में आ रहा है। तो एक ही दिशा में जब होगा ना तो उसे बोलेंगे अनुत्क्रमणीय, और दोनों दिशा में होगा तो उसे बोलेंगे उत्क्रमणीय, ठीक है। तो दोनों दिशा में नहीं बोला है इसलिए एक दिशा का आंसर हो जाएगा ए, उत्क्रमणीय, सॉरी अनुत्क्रमणीय। उत्क्रमणीय मतलब समझ में आया ना कि जाना और आना। आप लोग क्या करते हैं, स्कूल में जाते और आते भी हैं, जाते आते हैं ना, और आपके स्कूल का नाम रहता होगा उत्क्रमित, याद होगा तो उससे याद रखिएगा, जाने आने वाला मतलब दोनों दोनों तरफ होगा तो उत्क्रमणीय होगा आंसर। यहाँ पर एक तरफ बोला था इसीलिए अनु-, अनुत्क्रमणीय हुआ। अठारह नंबर क्वेश्चन समझिएगा यहाँ पे, साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनने से किस प्रकार की अभिक्रिया होती है, ये किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ये क्या है, विघटन अभिक्रिया है सबसे पहले तो, ठीक है ना, लेकिन विघटन है नहीं इसमें ऑप्शन में, बात समझ में आ रहा है। तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, इससे उष्मा निकलता है तो उष्मा क्षेपी अभिक्रिया भी बोलते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। उन्नीस नंबर देखिए यहाँ पर पूछा है लेड नाइट्रेट, उन्नीस नंबर देखना है ना, लेड नाइट्रेट के चूर्ण एक परखनली में लेकर गर्म करने पर भूरे रंग का धुआं उत्सर्जित होता है, ठीक है। तो ये धुआं किस चीज़ का होता है, ये होता है नाइट्रोजन ऑक्साइड का, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा। बीस नंबर समझिए यहाँ पर नींबू में, देखिए नींबू में सिट्रिक एसिड पाया जाता है, नींबू में क्या पाया जाता है, सिट्रिक एसिड, ठीक है। और एस्कॉर्बिक एसिड किसमें पाया जाता है, ये बात पता है आपको, एस्कॉर्बिक संतरा में पाया जाता है, ठीक है। कार्बनिक अम्ल टमाटर में पाया जाता है, ठीक। अच्छा, ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है इसमें, ठीक है, ध्यान से रखिएगा, सॉरी इसके लिए। इक्कीस नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर, वे पदार्थ जिनके स्वाद खट्टे होते हैं, जो स्वाद में खट्टा होता है उसे अम्ल कहते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा, अम्ल इसका सही आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर क्वेश्चन की बात करें, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान कितना होता है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, जैसा कि आप जानते हैं NaOH, ये होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो बोला है इसमें कि इसका पीएच मान कितना होता है, तो इसका पीएच मान चूंकि क्या है, क्षार है और सबसे प्रबल क्षार है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हो जाएगा सत्रह, लगभग सत्रह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, तेईस क्या बोला है आप लोगों से, तेईस बोला है कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के धुएं का रंग कैसा होता है, nitrogen dioxide, nitrogen dioxide N two O, बात समझ में आ रहा है, अच्छा सॉरी एन ओ टू, एन टू तो नाइट्रस ऑक्साइड होता है ना, एन ओ टू वो होता है हंसाने वाली गैस। और यहाँ पर है एन ओ टू, ठीक है, एन टू ओ नहीं है, N O two nitrogen dioxide है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, भूरा रंग का होता है, ठीक है। किस तरह का होता है? भूरा रंग का होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस। और यहाँ पे चौबीस देखिए, पूछा है आप लोगों से कि लिटमस रंजक बैगनी रंग का होता है। लिटमस वास्तव में बैगनी रंग का होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। वो निकाला जाता है किस चीज़ से? लाइकेन से प्राप्त करते हैं बाबू, किससे? लाइकेन से, ध्यान रखिएगा, लाइकेन से प्राप्त किया जाता है लिटमस को। और अगले प्रश्न पे चलिए, अगला प्रश्न क्या है यहाँ पर? अगला प्रश्न हमारे सामने है क्वेश्चन नंबर पच्चीस कि निम्न में से कौन सी अधातुएं हैं? इसमें से देख के बताइएगा कौन सा अधातु है। हाइड्रोजन, जिंक, ये तो हो नहीं सकता, फेरस भी धातु है, एम जी भी धातु है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। ये अधातु है हमारे सामने जो कि लिखा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, छब्बीस क्या बोला आप लोगों से, कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगेगा? तैरने मतलब, तैरने मतलब होता है जलने भी लगेगा, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं सोडियम का नाम, सोडियम के साथ पोटासियम भी आता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका, अच्छा एक मिनट, कौन सी धातु जल में तैरने लगती है? तो तैरने लगती है वो है पोटासियम, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा यहाँ पे। अगला प्रश्न देखिए, पूछा है लोहे से जिंक लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? गैल्वेनीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? गैल्वेनीकरण। जिंक का परत चढ़ाना, उस पर जिंक, समझ में आ रहा है ना, जिंक की परत चढ़ा देते हैं तो देखते होंगे श्वेत होता है इसका रंग जिंक का। और अगला प्रश्न है हमारे पास, कार्बन क्या है? कार्बन जानते हैं आप लोग, कार्बन ये सबसे ज़्यादा यौगिक बनाता है कार्बन, चूँकि इसकी संयोजकता कितना होता है? चार होता है। संयोजकता कितना होता है? चार होता है, ठीक है। परमाणु संख्या छः होता है और द्रव्यमान बारह होता है और चौदह भी होता है। बारह चौदह को क्या बोलते हैं? समभारिक बोलते हैं, ठीक है, सॉरी इसको बोलते हैं समस्थानिक। यहाँ पर क्या पूछा है? कार्बन क्या है? कार्बन बाबू अधातु है। कार्बन क्या है? अधातु है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। उनतीस देखिए यहाँ पर, उनतीस क्या है? ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र, ये कौन नहीं जानता, ये तो सब जानते होंगे, सी सिक्स एच बारह O six, option number B हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये क्या है? एथेनॉल, इथेनॉल है, ठीक है, ओ एच लगा हुआ है, इथेनॉल है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सी सिक्स एच सिक्स किसका सूत्र होता है? बेंजीन का सूत्र होता है, benzene C six H six. तीस नंबर समझिए यहाँ पर, तीस नंबर आप लोगों से क्या पूछा है? पूछा है हमसे तीस नंबर में कि मेथेनोइक अम्ल का सामान्य नाम क्या है। अच्छा, इतना स्पीड ज़्यादा तो नहीं है ना, ज़्यादा है तो बता दीजिए। चलिए, मेथेनोइक अम्ल का सामान्य नाम क्या है ये बताना है। तो फॉर्मिक अम्ल बोलते हैं इसे, मेथेनोइक अम्ल, जो कि चींटी काट लेती है। <coughs> ये आप लोग जानते हैं, चींटी के साथ साथ लाल जो चींटी होती है वो और बिढ़नी जिसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है, बरहिया कहीं कहीं कहा जाता है इसे, मधुमक्खी के काट लेने से, ठीक है। तो फॉर्मिक अम्ल होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए सही हो जाएगा इसका, ठीक है। बट इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर इकतीस में पूछा है आवर्त सारणी के शून्य समूह का तत्व कौन सा है। तो शून्य समूह में आता है हीलियम, ठीक है, इसके बाद आता है आर्गन, ठीक है, नियॉन आता है पहले, फिर आर्गन आता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए यहाँ पर, बत्तीस पूछा है समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु साइज में क्या परिवर्तन आता है? तो ऊपर से नीचे जाएंगे तो सोचिए कक्षा बढ़ेगा तो परमाणु आकार भी क्या होगा, बढ़ेगा। परमाणु आकार क्या होगा, बढ़ेगा इसका, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, बढ़ता है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन बाएं से जब दाएं जाएंगे तो घटेगा। क्या होगा, चूंकि इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ेगी तो यहाँ पर क्या होगा, आकर्षण बल बढ़ेगा, जिसको नाभिकीय बल बोलते हैं, ठीक है, इसलिए उसका आकार छोटा होते जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर क्या पूछा है आप लोगों से कि रक्तचाप मापने वाला यंत्र को क्या बोलते हैं, एस्फिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा, एस्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। चौंतीस नंबर प्रश्न पे आइए और यहाँ पर पूछा है मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा फेफड़ा। सही आंसर क्या होगा, फेफड़ा। देखिए सारे सांस जब देते हैं हम लोग श्वसन में कार्य करते हैं, लेकिन मुख्य रूप से हमारा जो है वो है फेफड़ा, ठीक है। यही हमारा क्या करते हैं वहाँ पे वायु को छांट के उसके बाद देता है हमें, कार्बन डाइऑक्साइड को हटाता है और ऑक्सीजन को यहाँ से और ब्लड में भेज देता है, जिसके कारण संचालित रूप से हमारा ब्लड चलते रहता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पैंतीस पूछा है मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया शुरू होती है। देखिए शुरू तो हो जाता है आपका मुंह से, ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, सी। लेकिन आप बताइए कि पाचन पूरा कहाँ होता है? पूरा होता है आपका छोटी आंत में, ठीक है। किसमें पूरा होता है? सबसे ज़्यादा भोजन पचता है वो है छोटी आंत में, ठीक है। और अगला प्रश्न क्वेश्चन यहाँ पर है छत्तीस नंबर, क्लोरोफिल वर्णक का रंग कैसा होता है? देखिए क्लोरोफिल जो होता है ना, क्लोरोफिल पत्ती में पाया जाता है और पत्ती का रंग हरा होता है, तो ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट आप लोग बोल रहे हैं, हरा होगा, ठीक है, ऑप्शन ए सही है आपका। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस पूछा है मस्तिष्क का कौन सा भाग हृदय स्पंदन तथा श्वसन की गति को नियंत्रित करता है? हृदय स्पंदन और गति को नियंत्रित करता है वह है ऑप्शन नंबर आपका मेडुला, ऑप्शन नंबर बी। ये क्या करता है? हृदय स्पंदन और श्वसन की गति को नियंत्रित करता है। सेरेब्रम मस्तिष्क का ही भाग है, ठीक है, सेरेबेलम भी मस्तिष्क का ही भाग है, लेकिन ये सारे क्या करते हैं आप लोग जानते हैं, सेरेब्रम जो है सोचने में मदद करता है, आपका नींद आना या यहाँ पर, अ, किसी प्रकार का क्रोध कुछ भी, ठीक है, ये सेरेब्रम का काम है आप लोगों का, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी। सैंतीस का आंसर क्या होगा, बी, हृदय स्पंदन में मदद करता है मेडुला। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिए यहाँ पर पूछा है पादप हार्मोन का उदाहरण कौन सा है? पादप हार्मोन आप लोग जानते हैं, पादप हार्मोन जिसमें ऑक्सीजन पाया जाता है। ऑक्सीजन क्या है? वृद्धि हार्मोन है। ऑक्सीजन क्या है? वृद्धि हार्मोन, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा, ठीक है। पेप्सिन जंतु में पाया जाता है, एड्रेनलिन जंतु में पाया जाता है, और टेस्टोस्टेरोन आप लोग जानते हैं जैसा कि टेस्टोस्टेरोन पुरुष में पाया जाता है, ठीक है। पुरुष जंतु है, बिल्कुल जंतु है। आइए उनचालीस नंबर देखिए यहाँ पर <clears throat> यदि हमारे आहार में आयोडीन की कमी हो जाए तो हम किस रोग से, ग्वाइटर, गलगंड, घेघा एक ही बात है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है। सारे रोग हो जाएंगे हमें अगर आयोडीन की कमी हो जाएगा तब, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा है कि निम्नलिखित जीवों में किसमें अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। मुकुलन समझ रहे हैं, मुकुलन जिसमें पत्ती से टूट के फिर एक दूसरा हो जाता है, फिर इससे टूट के फिर तीसरा हो जाता है। आप लोग देखें मुकुलन, ठीक है। तो मुकुलन किसमें होता है ये बता देना है आपको। तो मुकुलन होता है आपका वो है ऑप्शन नंबर सी ईस्ट में, ठीक है, ईस्ट में होता है। अमीबा में द्विखंडन होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्लाज्मोडियम में भी इसी तरह का कुछ होता है, द्विखंडन। इकतालीस नंबर देखिए यहाँ पर पूछा है उड़हुल किस प्रकार का फूल है। उड़हुल आप लोग जानते हैं, देखे भी होंगे, द्विलिंगी फूल है, बिल्कुल करेक्ट। इसी का एग्जाम्पल तो लिया जाता है हमेशा द्विलिंगी फूल में, ठीक है। तो आंसर होगा ए। अगला प्रश्न बयालीस है, परागकोश में क्या होते हैं। परागकोश जैसा कि आप जानते हैं कि परागकोश में आप लोग देखें यहाँ पर बताते हैं मैं आपको, ये उड़हुल का फूल आप लोग देखे होंगे, देखे कि नहीं देखे बताइए, देखे ना, इस तरह का निकला हुआ होता है, ठीक है, और इस तरह से होता है। ये क्या है देखिए, ये इस तरह से होता है ना, ठीक है, इस तरह का ही होता है। तो ये बाहर में जो, ये जो बाहर में हम खींचे ये क्या कहलाता है, ये बाह्य दलपुंज कहलाता है, ठीक है। तो ये वर्तिकाग्र भी होता है, इसमें अंडाशय भी होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको जानना है। <clears throat> तो यहाँ पर क्या बोला आप लोगों से क्वेश्चन नंबर बयालीस में कि परागकोश क्या होते हैं। तो परागकोश जो होता है ना परागकण के कारण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल सही डी हो जाएगा। और अगला प्रश्न यहाँ पे तैंतालीस, जीवों में वंशागत गुणों के निर्धारण किसके द्वारा होता है। चालीस प्रश्न आपको वहाँ पे बनाने हैं अस्सी में, ये बात समझ में आ रहा है ना। चालीस से बनाना है, लेकिन चालीस बनाने के लिए सिर्फ चालीस क्वेश्चन करवाने से थोड़े ना होगा, आपको पूरा क्वेश्चन कम से कम दो सौ अढ़ाई सौ करके जाइएगा तभी तो आएगा उसमें से, ठीक है। तो कोई भी ये बता दे सीधे कि नहीं यही सिर्फ आएगा, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, ठीक, इसलिए मैं सारा करवाऊंगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री यहाँ पर है, जीवों में वंशानुगत गुणों का निर्धारण कौन करता है। तो डीएनए करता है। कौन करता है, अच्छा एक मिनट, वंशानुगत गुणों का निर्धारण जीन करता है ना, जीन हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर, ठीक है। डीएनए से क्या होता है, हम लोग आ, क्या बोलते हैं उसको, फिंगर प्रिंट वगैरह मिला लेते हैं कि जैसे पैतृक लक्षण को बताता है ये डीएनए। डीएनए किसको बताता है, पैतृक लक्षण को। लेकिन जीवों में वंशानुगत जो गुण का निर्धारण होता है वो जीन करता है हमारा, ठीक है। Question number forty four, forty four समझना चाहिए आपको, क्वेश्चन अच्छा है। पूछा है यहाँ पर है, सर्वप्रथम ऑक्सीजन की उत्पत्ति किस जीव के कारण हुई। कौन सा जीव था जिसके कारण सबसे पहले ऑक्सीजन की उत्पत्ति हुई थी। आप लोग जानते हैं जैसा कि हम जिस समय पृथ्वी यहाँ पर आई थी उस समय पृथ्वी पर क्या नहीं था, बिल्कुल सही, पिछले वीडियो में मैंने कराया है, क्या नहीं था, ऑक्सीजन नहीं था, ठीक है। आप लोग इतना लेट कर देते हैं बोलने में, ठीक है। यहाँ पर पूछा है कि किसके कारण ऑक्सीजन की उत्पत्ति हुई, नीला हरा शैवाल के कारण, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। ओजोन परत पाई जाती है, ध्यान दीजिए ओजोन कोई मंडल नहीं है, ठीक है। ओजोन जो है ना वो पाया जाता है आपका समताप मंडल में, किसमें पाया जाता है, समताप मंडल, ठीक है। और समताप मंडल को इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पर। और छियालीस नंबर देखिए यहाँ पर पूछा आप लोगों से क्या है छियालीस में, बताइए। छियालीस में पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जलीय आहार श्रृंखला है, जल का आहार श्रृंखला कौन सा है, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर देखिए, शैवाल के बाद जलीय कीट खाते हैं, उसे मछलियाँ खा जाती हैं, ठीक है। घास को जलीय कीट खाएंगे, ठीक है, मछली खाएगा, मछली को मनुष्य खा जाएगा, ठीक है। लेकिन बताइए घास, सारे घास को तो जलीय कीट नहीं खाते हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर जलीय पूछा है, जलीय, ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी। मनुष्य जलीय है नहीं ना, बिल्कुल सही, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखिए, यहाँ पर पूछा है कौन सा प्राकृतिक संसाधन नहीं है, तो नहीं है पूछा है तो जीवधारी यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीवधारी यहाँ पे प्राकृतिक संसाधन नहीं है। और अगला यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है, बताना है जैव विविधता के विशिष्ट स्थल को क्या बोलते हैं, तो इसे वन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, वन बोला जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन अच्छा लग रहा है तो आगे करवाया जाए, बताइए जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि बताया जाए या नहीं बताया जाए। चलिए कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि आज नहीं सर, अगले दिन, अगले दिन, अगले वीडियो, अगले वीडियो, अगले वीडियो, ठीक है, कोई बात नहीं, अगले वीडियो में ही बता दिया जाएगा, ठीक है। तो आज भर रखते हैं इतना ही, लेकिन एक क्वेश्चन का जवाब आप देके जाइए, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन है ये, बताना है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदा क्या होता है, ठीक है। और इसको, इसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। Option A B C D लिख करके लिख के, ठीक है। तो जो भी लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें और दबा के शेयर करें, और उन बच्चों के बीच ज़रूर ले जाएं जो बच्चे इस बार टेंथ का एग्ज़ाम देने वाले हैं, ठीक है। अच्छा नंबर तभी आएगा आपका जब मेहनत फर्स्ट क्लास का होगा आपका, ठीक है। फर्स्ट क्लास का मेहनत ही आपको फर्स्ट क्लास का रिजल्ट दिलवाएगा। तो रहने देते हैं आज भर इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, लगे रहिए, अच्छे से पढ़िए और अगले वीडियो का इंतजार अगले रोज़ कीजिए, ठीक है। Bye bye.